हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम कुणाल है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि आप टेनिस की बॉल से carrom ball कैसे डाल सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम क्रिकेट से रिलेटेड ऐसी वीडियोज़ लाते रहते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप एक फास्ट बॉलर हैं तो आपको फास्ट बॉलिंग के साथ साथ कुछ ऐसे वेरिएशन आने चाहिए जिससे कि आप अपना ओवर सेव कर सकते हैं। इसीलिए आपको आज मैं एक वेरिएशन बताता हूं जिसका नाम है carrom ball. Carrom ball एक ऐसा वेरिएशन है जो कि एक राइट हैंड बैट्समैन के लेग स्टंप पर पड़कर मिडल और ऑफ स्टंप पर निकलती है। वहीं ये लेफ्ट हैंड बैट्समैन के लिए अंदर की तरफ आती है। तो फ्रेंड्स, जब भी आप अपनी फास्ट बॉलिंग में कुछ वेरिएशन यूज़ करते हैं तो ये किसी भी बैट्समैन के लिए ईजी नहीं होता कि उस बॉल को खेलना। तो फ्रेंड्स, जब कोई बैट्समैन फास्ट बॉलिंग खेलते खेलते कोई वेरिएशन देखता है तो बैट्समैन उसे पिक नहीं कर पाता और अपने शॉट सिलेक्शन में मिस्टेक करता है और मिसहिट करके अपना विकेट थ्रो कर देता है। तो फ्रेंड्स, अब मैं आपको बताता हूँ कि आपकी carrom ball में ग्रिप पोजीशन कैसी होगी। तो फ्रेंड्स, carrom ball की ग्रिप पोजीशन के लिए आपकी जो मेन फिंगर है जो कि यूज़ होगी वो आपकी ये वाली फिंगर, रिंग फिंगर। आप middle finger से भी करा सकते हैं, बट रिंग फिंगर से क्या होता है, ज़्यादा टर्न मिलता है। तो आपकी जो ग्रिप पोजीशन होगी वो कुछ इस तरीके से होगी। आपकी जो ये वाली उंगली है आपको इससे ग्रिप बनानी है, रिंग फिंगर से आपको ग्रिप बनानी है यूँ करके, जिससे आपकी बॉल टर्न करेगी। आपकी जो ऊपर की दोनों फिंगर्स है ये आपको केवल सपोर्ट के लिए ऊपर रखनी है और आपको ऐसे बॉल को ग्रिप करना है और आपको बॉल को यूँ करके ऐसे करके रोटेट करना है। ये बॉल जब ऐसे ऐसे घूमेगी पिच करके legspin की तरह मूव करेगी। तो फ्रेंड्स, ग्रिप पोजीशन के बाद जब आप इस बॉलिंग के एक्शन पे आएँ तो आपको इसका एक्शन और इसका रनअप बिल्कुल सेम रखना है, जो कि आप आपका आपका नॉर्मल बॉलिंग एक्शन होता है और रनअप होता है। तो फ्रेंड्स, जब भी आप अपनी बॉलिंग में इस वेरिएशन का यूज़ करना या फिर कोई सा भी वेरिएशन का यूज़ करना तो आपको हमेशा एक बात ध्यान देनी है कि आपको हमेशा अपने नॉन बॉलिंग आर्म से बॉल को कवर करना है। आपको बॉल को लास्ट मोमेंट तक आके बॉल को कवर करते रहना है और आपको लास्ट मोमेंट पर आके बॉल से हाथ हटाना है और बॉल को डिलीवर करना है। तो फ्रेंड्स, अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको बॉल कहाँ से डिलीवर करनी है। फ्रेंड्स, जब भी आप इस बॉल को डिलीवर करने आए तो आपको बॉल हमेशा अपने कान के जितना पास से हो सके आपको वहाँ से छोड़ना है। इससे होगा क्या, आपका अगर हाथ सीधा रहेगा तो बॉल में ऊंचाई मिलेगी और बॉल जब पिच करेगी तो बाउंस के साथ टर्न करेगी। बाउंस के साथ टर्न करने से ये फ़ायदा होता है कि बैट्समैन उसे ईजिली पिक नहीं कर पाता। अगर इसे पिक भी कर लेगा तो वो ईजिली कनेक्ट नहीं कर पाएगा और हमेशा कैच दे के जाएगा। तो फ्रेंड्स, अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको ये बॉल किस एरिया में फेंकनी है। तो फ्रेंड्स, जब भी आप ये वेरिएशन डालने आए तो आपको हमेशा ये ध्यान देना है कि आपको ये बॉल हमेशा गुड लेंथ एरिया में फेंकनी है। गुड लेंथ एरिया में फेंकने से क्या होता है, जब भी आप बैट्समैन को जब भी आप बैट्समैन को गुड लेंथ एरिया में बॉल फेंकते हैं तो वो आपको ईजिली पिक नहीं कर पाता, उसे पिक करने का चांस बहुत कम मिलता है और उसे खड़े खड़े उस बॉल को खेलना होता है। क्योंकि गुड लेंथ की डिलीवरी ऐसी डिलीवरी होती है जिससे कि बैट्समैन उसे आगे पीछे होने का मौका बहुत कम मिलता है और उसे वहीं से खेलना होता है खड़े खड़े। इससे होगा क्या, ये गुड लेंथ पे जित पिच करेगी और टर्न होकर बाउंस लेके बाहर निकलती है।
जिससे कि बैट्समैन इसे ईजिली नहीं खेल पाता। फ्रेंड्स, आपको एक बात और हमेशा ध्यान देनी है, जब भी आप इस बॉल को डिलीवर करें तो आपको हमेशा ये ध्यान देना है कि आपको ये बॉल हमेशा लेग स्टंप और मिडिल स्टंप की लाइन में ही फेंकना है। लेग स्टंप और मिडिल स्टंप की लाइन में फेंकने से क्या होगा, ये बॉल ऑटोमेटिकली ऑफ स्टंप की तरफ आएगा और बैट्समैन जब इसे मिस करेगा तो बोल्ड हो सकता है और हमेशा बॉल या फिर बॉल डॉट होगी। तो इसीलिए आपको हमेशा लेग स्टंप और मिडिल स्टंप की लाइन में ही बॉल को डिलीवर करना है। उससे अगर आप बाहर जाएंगे तो बॉल वाइड होगी या फिर आपकी बॉल अच्छी नहीं पड़ेगी। और आपको कभी भी ऐसा नहीं रखना कि आपको छोटी बॉल फेंकनी है। छोटी बॉल फेंकने से क्या होगा, ये बैट्समैन के लिए बहुत ईजी हो जाएगा इसे पिक करना। इसीलिए आपको हमेशा बॉल को जितना हो सके आगे रखना है। आगे रखने से बॉल में अच्छा टर्न मिलेगा और बाउंस भी मिलेगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.